पूंदेल खट नियूज में आपका सौगत है तो आप देख रहे थे ये इस्पेसल रिपोर्ट है जिसमें एक ये बुढ़ी मा हैं जो जिनके वेटे राजस्थान चले गए है कमाने और देख सकते हैं पलायन किस्त कदर हावी है बुंदेल खंड में लगबग पिछले एक दसक से भी उपर के समय में अधिक लोगों ने बुंदेल खंड से पलायन किया है और अभी इनसे बात हुई हमारी तुनों ने बताया कि बच्चे गए हैं राजस्थान कमाने के लिए गए हैं और यहां प झाली है तुम झाली है। कौन योजनां का फायदार मिना थे सरकार के सरकार के का फायदा ना पाइशा पाउं ना गल्ला पाउं तो कौन सरकार के ना उन नाम लग का हम किता कमा लेती है एक दिन मा अरे बेल चेक नहों बाबुजी है तो अधर का है थे लेव बड़ा लग कहा है तो अलग खेती होती नहीं आएगा कमा यह चलेगे ना तो कदो आवा थी तो यह नहीं कातियां कि तो मैं लाई जही है यह रही है कि हमां अधिन आएगा कि हमां बता जहों कि कुन नहीं मिला है जैसा रहे हैं तैसे हैं अच्छा मोधी सरकार रही तीन साल होई गवां का का फाइदा मोधी सरकार से भाव को च्छा मोधी के काम काउंस अच्छे लगे आपको अगर तीन साल में कौनो काम अच्छा लाग मन ले रहा है तो सिलेंडर मिले हैं तो कोंम अच्छा है कि दूठा काम सही पतावाया तक हो और योगी की अच्छा महीन होई गांगे इंका काकसत है इसा इनका शाना कुछ नहीं है कि आए यह कम अदेकर यहां को जोगाए तो अपना जाना है तो चित्रकूट के पांशा का वह गाँ है तो पहला ना राम चांदर जी कि अधिका यहां काफी लोग आओ थे दूर दूर्दूसे लाखन आदमी परिक्मा लगाओ थे कि परेटन खाती रगर विकास होई जाया तो कहा हुए तो किसानी करती हो लड़का रहा थी सब्सक्राइब बढ़िश्या अचा बाहर ओजाती कमाएं हाँ काम दान में लगा अचा रोजगार नहीं है तो यह आन पड़ा थे बाहर ना मतलब पलायन तो हुई जाते हैं तो कसद जाती हैं पर कसद का नोकृश्या परी मिलती पूल न उक्री उक्री नहीं है बनी मजूरी साकल है चाहिए करन चाहिए बाहर करन